हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी। आज इस वीडियो में हम आपका सिक्स क्लास का first chapter who did Patrick's homework, Patrick का होमवर्क किसने किया था ये पढ़ेंगे। हम बहुत जल्द दिनों में आपके जो सारे लेसन है वो कवर कर लेंगे। जितना जल्दी हो सके आपके सभी लेसन है वो हम पढ़ेंगे, साथ में वीडियो इसकी बनाकर अपलोड कर दी जाएगी। ये लेसन, कुछ लेसन मैंने पहले अपलोड कर दिए थे, लेकिन अभी हम जो सीरीज है आपकी वो दोबारा शुरू करने वाले हैं। आपके सारे लेसन है वो हम दोबारा से पढ़ेंगे और एक बढ़िया मेथड से। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप वीडियो <coughs> सॉरी आप वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं आपका lesson first, who did Patrick's homework. तो डिस्कस इन क्लास। लेसन पढ़ने से पहले इस लेसन के बारे में कुछ या लेसन से रिलेटेड कुछ लाइनें दी हुई है ऊपर, तो चलो हम पहले वो पढ़ देते हैं जो यहाँ लिखी हुई है। Do you like homework, क्या आपको होमवर्क पसंद है? Do you do it yourself, क्या तुम इसे खुद करते हो? और डू यू गेट हेल्प, या तुम किसी की हेल्प लेते हो? What homeworks do you usually have, आपको जो होमवर्क किस तरह का मिलता है या अक्सर आपको होमवर्क किस तरह का मिलता है? तो जाहिर सी बात है आपको जो क्लास में पढ़ाया जाता है उसी से रिलेटेड आपको होमवर्क दिया जाता है। और आप ये कमेंट करके बताना कि क्या आप, आप होमवर्क है जो खुद करते हो या आप किसी की हेल्प लेते हो। तो हम इस कहानी में पढ़ेंगे कि जो पैट्रिक है, तो ये जो लड़का है, क्या नाम है इसका, पैट्रिक, जो कि हमारे लेसन का नाम है। तो चलिए देखते हैं कि पैट्रिक और उसके होमवर्क की क्या ऐसी कहानी दी हुई है हमें। तो चलिए, अच्छा एक आप मुझे बात बताइए, जब आपको स्कूल में होमवर्क दिया जाता है तो क्या आप वो होमवर्क स्कूल में ही कर लेते हो या आप घर पे आके ही करते हो? ये आप कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलो पढ़ते हैं। Patrick never did homework, too boring. Patrick है जो कभी भी अपना होमवर्क नहीं करता था। क्या कहता था? टू बोरिंग, यह बहुत ज़्यादा बोरिंग है। He said, वह कहता था, he played hockey and basketball and Nintendo instead. वह क्या करता था कि होमवर्क करने के बजाय वह या तो बास्केटबॉल खेला करता था।
तो पढ़ने के स्थान पर वह क्या करता था? या तो बास्केटबॉल खेला करता था, या हॉकी, या निंटेंडो। निंटेंडो एक प्रकार का वीडियो गेम होता है। His teachers told him, उसके टीचर उसे कहते थे, Patrick do your homework और you will not learn a thing, कि तुम अपना होमवर्क किया करो वरना तुम कुछ भी नहीं सीखोगे। जब आपको होमवर्क इसीलिए दिया जाता है, क्लास में आपको पढ़ा दिया जाता है और होमवर्क दिया जाता है ताकि आप होमवर्क करोगे तो आप उस लेसन को रिवाइज कर लोगे और आपको याद हो जाएगा। आपको क्या लगता है कि आपको क्या लगता है कि आपको होमवर्क क्यों दिया जाता था? आप कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड it's true, और ये सही भी है क्योंकि होमवर्क नहीं करेगा तो कुछ भी नहीं सीखेगा। Sometimes he did feel like an ignoramus, कभी कभी वह इग्नोरमस फील करता था, मतलब एक ऐसा पर्सन जो कि एजुकेशन में थोड़ा सा नील हो या मतलब जो डल हो पढ़ने में। But what could he do, परंतु वह क्या करे। ही हेटेड होमवर्क, पर वह उसे होमवर्क पसंद नहीं था। Then one day he found his cat playing with a little doll. एक दिन वह क्या देखता है कि उसकी जो कैट है वो एक छोटी सी डोल के साथ खेल रही थी। And he grabbed it away, वह उसे छीन लेता है। To his surprise it was not a doll, उसको बहुत आश्चर्य होता है कि वह कोई डोल नहीं है। अब देखो ये इमेज में तो ये बिल्ली है और इसके पास है ये तरह का एक डोल थी जो कि डोल नहीं है। तो ये क्या है, तो वो भी हम लेसन में पढ़ेंगे कि वो डोल नहीं है तो वो ऐसी क्या चीज़ थी जो कि पैट्रिक को मिली थी।
But all but a man of the tiniest size. तो क्या था कि वह एक आदमी था। टाइनी मतलब होता है छोटा और टाइनिस्ट मतलब सबसे छोटा। तो एक सबसे छोटे आकार का एक आदमी था। He had a little wool shirt with old fashioned breeches and a high tall hat much like a witch. उसके जो कपड़े थे वो कुछ पुराने फैशन के थे, जैसे कि जो पुराने में जैसे मूवीज में वगैरह दिखाया जाता है, जैसे कि भूत वगैरह पहनते हैं, तो उसके ड्रेस है वो कुछ ऐसी थी। जो इसकी आप हैट देखो कुछ ऐसी है जो मूवीज वगैरह में किसी विच या चुड़ैल ने पहनी होती है वैसी ही। ही येल्ड, वह चिल्लाया, जो छोटा सा आदमी था वह चिल्लाया, सेव मी, मुझे बचाओ, don't give me back to that cat, मुझे उस कैट के पास वापस मत भेज देना। I will grant you a wish, मैं तुम्हें एक विश दूंगा। I promise you that, मैं इसके लिए प्रॉमिस करता हूँ। तो जब उस मतलब पैट्रिक ने बिल्ली से उसको छीना तो वह कहता है मुझे इसके वापस मत भेज देना, मैं तुम्हें एक विश दे दूंगा या मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी करूंगा। Patrick could not believe how lucky he was. Patrick को बिलीव नहीं हुआ वह कितना लकी है। Here was the answer to all of his problem. अब उसकी पूरी समस्याओं का यहाँ सॉल्यूशन होता है। सो ही सेड, तो वह उसे कहता है, only if you do all my homework till the end of the semester, that thirty five days. तो कहता है भी मैं तुम्हें छोड़ दूंगा लेकिन उसके पास नहीं भेजूंगा, लेकिन मेरी शर्त क्या है कि तुम्हें मेरा पूरा होमवर्क करना पड़ेगा पूरा सेमेस्टर ख़त्म होने तक। और सेमेस्टर में कितने दिन बचे हुए हैं? पैंतीस दिन बचे हुए हैं। जैसे कुछ आपके जो एग्ज़ाम होते हैं वो हाफ ईयरली और फाइनल, हाफ ईयरली और ईयरली होते हैं, लेकिन कुछ जगहों में सेमेस्टर वाइज होते हैं, मतलब छः महीने से एग्ज़ाम होते हैं लेकिन वो सेमेस्टर वाइज होते हैं। जैसे बुक का है जो आधा हिस्सा एक सेमेस्टर में आता है और आधा हिस्सा एक सेमेस्टर में, कुछ इस तरह से उनके जो है सेमेस्टर वाइज बंटे होते हैं। तो कहता है उस मेरे सेमेस्टर ख़त्म होने में पैंतीस दिन बचे हुए हैं। If you do a good enough job I could even get A's. कहता है अगर तुमने अच्छा काम किया तो मुझे शायद ए ग्रेड मिल जाए। The little man face wrinkled like a dishcloth thrown in a hamper. उस व्यक्ति के चेहरे पर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ पड़ गई, जैसे कि किसी बर्तन साफ करने वाले कपड़े में होती है। He kicked his leg, वह अपनी पैर को किक करता है, जोर से लात मारता है। Doubled his fist and he grimaced and scowled and pursed his lips. और वह गुस्से से, मतलब वो ऐसा हाव भाव करता है जैसे बहुत ज़्यादा गुस्से में हो, अपनी मुट्ठी को बहुत ज़्यादा जोर से बंद करता है और होठों को भी दबाता है।
ओहो, I am scared but I will do it. हाँ, मैं श्रापित हूँ लेकिन मैं तुम्हारे लिए ये करूँगा। And true to his word, और अपने कहे अनुसार that little elf began to do PATRICK'S HOMEWORK, और कहे अनुसार वह पैट्रिक का होमवर्क करना शुरू कर देता है। Except there was a glitch, sorry one glitch, लेकिन एक तकनीकी प्रॉब्लम होती है। The elf did not always know what to do. जो एल्फ था, जो बौना था, वह नहीं जानता था कि क्या करना है। एंड ही नीडेड हेल्प, और उसे सहायता की जरूरत पड़ती थी। Help me, help me, he had say, वह कहता था। And Patrick would have to help in whatever way, और पैट्रिक को उसकी सहायता करनी ही पड़ती थी किसी भी तरीके से। I don't know this word, मैं ये शब्द नहीं जानता। The elf squeaked while reading PATRICK'S HOMEWORK. जो स्क्वीड मतलब होता है चूं चूं की आवाज़ करना, तो जो एल्फ था वो हो इस तरह से कुछ आवाज़ करता था और कहता था कि मुझे ये शब्द तो नहीं पता। गेट मी ए डिक्शनरी, मुझे एक डिक्शनरी ला के दो। No words even better, look up the words and sound it out by each letter. Dictionary या उससे भी कुछ अच्छी बुक ला के दो और मेरे लिए शब्द को पढ़ो। When it come on to maths, लेकिन जब वह मैथ का होमवर्क करने पे आया, Patrick was out of luck, Patrick दुर्भाग्यशाली था। What are times table, time tables क्या होते हैं? टाइम टेबल्स क्या होते हैं? The elf shrieked, we elves never need that, हम बौनों को इसकी कभी ज़रूरत नहीं पड़ती। And addition and subtraction and division and fraction, तो मैथ में कुछ ऐसे होता है ना जो जोड़ भाग गुणा घटाओ, तो कहता है भी हमें इन चीज़ों की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी, मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता। Here sit down beside me, यहाँ मेरे पास बैठ जाओ। You simply must guide me, तुम्हें बस मुझे गाइड करना है। एल्व्स नो नथिंग, एल्व्स है वो कुछ नहीं जानता था किसके बारे में, of human history, human history के बारे में भी कुछ नहीं जानता था। To them it is a mystery, उनके लिए बस एक ये रहस्य था। So the little elf already a shouter just got louder, तो जो एल्फ था वो पहले चिल्ला रहा था, अब और ज़्यादा चिल्लाने लग गया। Go to the library, I need books, जाओ लाइब्रेरी जाओ और मुझे कुछ बुक्स चाहिए। मोर एंड मोर बुक्स, और, और ज़्यादा books. And you can help me read them too, और तुम मेरी हेल्प करोगे किसमें, उसको पढ़ने में। As a matter of fact, वास्तव में, every day in every way, प्रत्येक दिन किसी भी तरीके, किसी भी तरीके से the little elf was a nag, वह बहुत जिद्दी हो गया। Patrick was working harder, Patrick बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम करने लगा। Than ever and was it a drag. He was staying up nights, वह देर रात तक जागता। Had never felt so weary, was going to school with his eyes puffed and bleary. और वह जब स्कूल जाता था तो पूरी रात जाग कर पढ़ता था, तो उसकी जो आंखें हैं वो लाल हो जाती और सूज जाती। फाइनली, आखिरकार, the last day of school arrived, school का आखिरी दिन आ गया। And the elf was free to go, और जो एल्फ है वो जाने के लिए स्वतंत्र था। As for homework there was no more, अब उसका कोई होमवर्क नहीं बचा हुआ था। So he quietly and slyly slipped out the back door, तो वह शांति से कपटपूर्ण तरीके से वहां से चला गया पीछे के दरवाजे से। Patrick got his A, Patrick को ए ग्रेड मिलती है। His classmate were amazed, his teachers smiled and were full of praise, and his parents they wondered what had happened to Patrick. और उन सभी को आश्चर्य था कि आखिर पैट्रिक के साथ ऐसा क्या हो गया। He was now the model kid, वह सभी के लिए एक आदर्श बच्चा बन गया। क्लीन his room, अपना रूम साफ करता। Did his chores, और अपने कामों को पूरा करता। वो चीयरफुल, नेवर रूड, कभी भी रूड नहीं रहता। Like he had develop a whole new attitude, जैसे कि उसने कोई, कोई एक नया ही एटीट्यूड डेवलप कर लिया हो। You see in the end, आपने आखिर में देखा, Patrick still thought he made that tiny man do all his homework, कि पैट्रिक अभी भी सोचता है कि उसका जो होमवर्क है वो किसने किया था, उस टाइनी मैन ने। But I will share you a secret, पर मैं तुम्हारे साथ एक सीक्रेट शेयर करता हूँ, just between you and me, जो कि सिर्फ तुम्हारे और मेरे बीच रहेगा। I was not, it was not the elf, यह एल्फ ने नहीं किया था। Patrick had done it himself, यह खुद पैट्रिक ने ही किया था। तो ये था बच्चों आपका लेसन। इसे आगे जो इसकी एक्टिविटी है वो हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे।